उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में अपराधियों और माफिया के खिलाफ बुलडोजर चलाने का Slogan दिया गया था। इस बुलडोजर को Yogi Adityanath ने अपने चुनावी भाषणों में जमकर भुनाया भी। उनके समर्थकों ने उन्हें बुलडोजर बाबा का नया नाम भी दे दिया। अब चुनाव में बहुमत से सत्ता में लौटे Yogi Adityanath खुद तो हिट हो ही गए, साथ ही उनका बुलडोजर भी सुपरहिट हो रहा है। cm yogi की इमेज बुलडोजर बाबा के रूप में भी तेजी से फैली। यूपी चुनाव में भाजपा सरकार की फिर से वापसी के बाद जगह-जगह विजय जुलूस में बुलडोजर भी शामिल रहा। अब तो लोग अपने हाथों पर बुलडोजर का टैटू बनवा रहे हैं। बुलडोजर बाबा का Craze इतना ज्यादा बढ़ गया है कि लोग यूपी में चुनाव जीतने के बाद अपने हाथों पर बुलडोजर का टैटू बनवा रहे हैं। इतना ही नहीं, बुलडोजर बाबा का नाम भी लिखवा रहे हैं। Varanasi के अस्सी घाट पर एक टैटू शॉप में ऐसा ही नजारा देखा गया। यहाँ लोग अपने हाथों पर बुलडोजर का टैटू और बुलडोजर बाबा का नाम लिखवा रहे हैं। टैटू आर्टिस्ट सुमित का कहना है कि जब से मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने उत्तर प्रदेश विधानसभा 2022 में बम्पर जीत हासिल की है, लोग हाथों पर टैटू बनवा रहे हैं। मैं आधा दर्जन टैटू बना चुका हूं। लोगों में बुलडोजर बाबा Craze बढ़ चुका है। उन्हें चाहने वाले टैटू बनवा कर दिखा रहे हैं कि बुलडोजर बाबा आ रहे हैं। बता दें कि इस चुनाव में भाजपा गठबंधन ने 273 सीटें जीतकर पूर्ण बहुमत हासिल कर लिया है। Varanasi की आठों सीटों पर भाजपा गठबंधन की ही जीत हुई। Varanasi की आठों विधानसभा सीटों पर भाजपा की जीत के बाद शुक्रवार को हर तरफ खुशी का माहौल रहा। कहीं बुलडोजर पर जश्न मनाया गया तो कहीं भगवा होली खेली गई। वहीं पांडेपुर में एक चाट विक्रेता ने जीत की खुशी मनाते हुए शुक्रवार को लोगों को मुफ्त में गोलगप्पा और चाट खिलाया। ब्यूरो रिपोर्ट, Aaj Ki Khabar.